तो दोस्तों आज है नाइन्थ जनवरी 2023। सबसे पहले हम आ चुके हैं इंडिया का लार्जेस्ट आईटी कंपनी टीसीएस की क्वार्टर थ्री के रिजल्ट और डिविडेंड की नोटिस के ऊपर। अब चलिए एक एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे डिविडेंड से, उसके बाद हम चलेंगे क्वार्टर थ्री की रिजल्ट के ऊपर। और इस बार टीसीएस ने मतलब कंपनी ने आउटस्टैंडिंग डिविडेंड का डिक्लेयर किया अपने शेयर होल्डर के लिए। देख के दोस्तों आप चौंक जाएंगे क्योंकि कंपनी ने एक तो आठ रुपए का इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया था, जिसके ऊपर हम लास्ट डे भी डिस्कस किया था। इस बार आठ से नौ रुपए का डिविडेंड डिक्लेयर करने का चांस है। तो कंपनी ने आठ रुपए का इंटरिम डिविडेंड के साथ साथ स्पेशल डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया, वो भी sixty seven rupees पर इक्विटी शेयर, मतलब आठ रुपए का इंटरिम डिविडेंड, सिक्सटी सेवन रुपीज़ का यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड, दोनों मिला के पचहत्तर रुपए का डिविडेंड कंपनी डिक्लेयर किया। अब देखिए बहुत सारे इन्वेस्टर्स को नहीं पता कि डिविडेंड हमेशा फेस वैल्यू के ऊपर दिया जाता है, मतलब शेयर की फेस वैल्यू के ऊपर। अब क्योंकि टीसीएस का जो शेयर है उसका फेस वैल्यू है एक रुपये, तो एक रुपये फेस वैल्यू वाला शेयर पचहत्तर रुपये का डिविडेंड दिया, मतलब अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल साढ़े सात हज़ार परसेंट का डिविडेंड कंपनी डिक्लेयर किया। क्लियर? अभी हम बात करेंगे ये डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट क्या है, एक्स डेट क्या है। अब ध्यान से समझना दोस्तों, कंपनी ने जो रिकॉर्ड डेट यहाँ पे मेंशन किया सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी 2023, मतलब ट्यूसडे के दिन, क्योंकि ये ट्यूसडे है मतलब उसके अगले मतलब यहाँ पे सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी मंडे के दिन हो गया आपका एक्स डेट। तो आपको अगर ये डिविडेंड पाना है, मतलब पचहत्तर रुपये का डिविडेंड पाना है, तो आपको उसके पहले और दो दिन छोड़ दीजिए, फिफ्टीन क्योंकि संडे है, सैटरडे को हटा दीजिए फोर्टीन, मतलब थर्टीन ऑफ जनवरी या तो उसके पहले आपको टीसीएस कंपनी का शेयर परचेस करना पड़ेगा, तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन पाएंगे पचहत्तर रुपये डिविडेंड पाने के लिए। इसका साफ सुथरा मतलब है कल, परसों, तरसों, नरसों, मतलब टोटल चार दिन आपके हाथ में है, मतलब कल टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ और थर्टीन, ये चार दिन के भीतर अगर आपने टीसीएस का शेयर परचेस किया तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन पाएंगे ये पचहत्तर रुपये डिविडेंड पाने के लिए। क्लियर दोस्तों? अगर आपको फिर भी कोई डाउट है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, उसके ऊपर हम जरूर आपका जो आंसर देने की कोशिश जरूर करेंगे। अब चलिए थोड़ा सा हम नीचे चल के कंपनी का इस बार रिजल्ट कैसा आया उसके ऊपर भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, जो कि इस बार सबको चौंका के रख दिया, क्योंकि लास्ट दो तीन बार हमने देखा था कंपनी का मार्जिन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला था। अब देखिए यहाँ पे आपके सामने मैंने ओपन किया, टीसीएस द्वारा भेजा गया जो कि क्वार्टर थ्री की consolidation financial sorry consolidate financial result के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पे आप थोड़ा सा देख लीजिए कि यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं सारे इन करोड़ के फिगर पे है। तो यहाँ पे तीनों क्वार्टर का रिजल्ट कंपनी प्रेजेंट किया, जैसे कि ये हो गया एकदम प्रेजेंट क्वार्टर मतलब दिसंबर 2022 का रिजल्ट, ये हो गया लास्ट क्वार्टर मतलब सितंबर 2022 का रिजल्ट, और ये हो गया आपका लास्ट ईयर का मतलब दिसंबर 2021 का रिजल्ट। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करेंगे, राइट। तो सबसे पहले आ जाता है कोई भी कंपनी का टोटल इनकम, जैसे कि आप देख सकते हो, और टोटल इनकम आता है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और अदर्स इनकम को ऐड करके। तो इस क्वार्टर में मतलब क्वार्टर थ्री के एंड पे कंपनी का टोटल इनकम जनरेट किया टोटल अट्ठावन हज़ार सात सौ उनचास करोड़ रुपए, मतलब 58,749 करोड़ रुपीस, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 22 में टोटल इनकम हुआ था कंपनी का छप्पन हज़ार दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए। और लास्ट ईयर की बात करें मतलब दिसंबर 21 पे कंपनी का टोटल इनकम हुआ था पचास हज़ार नब्बे करोड़ रुपए। मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर हम कैलकुलेट करें परसेंटेज वाइज तो लगभग 17% के आसपास हमें जंप देखने को मिला ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। साथ ही साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी थोड़ा बहुत हमें जंप देखने को मिला। अब आज की डेट पे दोस्तों सारे के सारे जो आईटी कंपनीज है उसका मेन प्रॉब्लम ये है कि एक तो यूएस मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, जो कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, जिस वजह से जो कंपनीज का एक्सपेंसेस है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है। तो इस बार अगर हम बात करें टीसीएस का जो एक्सपेंसेस है और नो डाउट यहाँ पे इंक्रीज हुआ, बट उतना ज़्यादा इंक्रीज भी देखने को नहीं मिला। जैसे कि आप देख सकते हो टीसीएस का जो क्वार्टर थ्री में टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया चौवालीस हज़ार एक सौ पाँच करोड़ रुपए, मतलब forty four thousand and one hundred five crore rupees, जो कि लास्ट क्वार्टर में ये नंबर था, मतलब सितंबर 22 में बयालीस हज़ार एक सौ अठहत्तर करोड़ रुपए। और लास्ट ईयर मतलब आपका दिसंबर 21 पे टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया था छत्तीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे करोड़ रुपए। मतलब ईयर ऑन ईयर पे जैसे हमें यहाँ पे जंप देखने को मिला एक्सपेंसेस के अंदर, ठीक वैसे हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर के ऊपर भी जंप देखने को मिला। अब चलिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कि कंपनी आखिर कमाया कितना, नीचे चल के देख लेते हैं। मतलब नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट फॉर द पीरियड, जो भी इसके अंदर टैक्स वगैरह डिडक्ट करके बचता है उसे हम नेट प्रॉफिट या तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड कहा जाता है। मैं आपको थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ पेज को, हाँ सही है। तो देखिए इस क्वार्टर में मतलब क्वार्टर थ्री दिसंबर 2022 के एंड पे कंपनी का नेट प्रॉफिट आया दस हज़ार आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए, मतलब ten thousand and eight hundred eighty three crore rupees, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 22 में ये नंबर आया था दस हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए का। सीधी भाषा में काफ़ी बढ़िया जंप देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें लास्ट ईयर दिसंबर 21 पे टीसीएस का नेट प्रॉफिट आया था 9,806 करोड़ रुपए, यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी काफ़ी बढ़िया जंप देखने को मिला। अगर हम परसेंटेज वाइज कैलकुलेट करें तो लगभग 10% के ऊपर हमें जंप देखने को मिला ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। साथ ही साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी हमें थोड़ा बहुत जंप देखने को मिला। अब क्योंकि लास्ट क्वार्टर या लास्ट दो तीन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे हमें देखने को मिला, जिस वजह से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ही हम यहाँ पे थोड़ा सा जज करेंगे। अब बात करेंगे दोस्तों कंपनी का जो कि यहाँ पे अर्निंग पर शेयर यानी ईपीएस, डाइल्यूटेड ईपीएस, ठीक है, वो सारी चीज़, उसके साथ साथ कहाँ से कितना रेवेन्यू कंपनी जनरेट किया, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। चलिए थोड़ा सा हम नीचे चल के देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्टर जहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जो कि कंपनी जनरेट करता है, यानी बी एफ आई से, बी एफ एस आई सेक्टर, मतलब banking financial service and insurance sector से इस बार कंपनी काफ़ी बढ़िया रेवेन्यू जनरेट किया, जैसे कि आप, आप देख सकते हो, जो कि हर एक आईटी कंपनी का सेम टू सेम आप बोल सकते हो यहाँ पे जो मेन रेवेन्यू सोर्स है B F I, B F S I sector से। इस बार कंपनी टोटल रेवेन्यू जनरेट किया बाईस हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों ही सेगमेंट में काफ़ी बढ़िया तरीके से हमें जंप देखने को मिला।
उसको छोड़ के देखिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से भी काफ़ी बढ़िया जंप देखने को मिला। इस बार कंपनी रेवेन्यू आया है लगभग पाँच हज़ार चार सौ अट्ठाईस करोड़ का, ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों सेगमेंट पे जंप आया, मतलब दोनों यहाँ पे। रिटेल एंड कंज्यूमर बिजनेस की बात करें टोटल नौ हज़ार छः सौ इकसठ करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर पाया। यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्वार्टरली और ईयरली दोनों केस में बीट कर दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें कम्युनिकेशन मीडिया एंड टेक्नोलॉजी, इस पर्टिकुलर फील्ड से कंपनी का टोटल रेवेन्यू आया है नौ हज़ार सात सौ तिरपन करोड़ का, जो कि यहाँ पे भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बीट कर दिया। नेक्स्ट अगर हम बात करें life science and health care और अदर सेगमेंट है, तो देखिए life science and health care segment से कंपनी टोटल रेवेन्यू जनरेट कर पाया छः हज़ार तीन सौ चौवन करोड़ का। यहाँ पे भी हमने बीट कर दिया देखा, और उसके साथ साथ अदर सेगमेंट पे भी सारे के सारे नंबर बीट कर दिया। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों इस बार कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे तो बहुत ही शानदार लगा। साथ ही साथ जो सबसे ज़्यादा खासियत ये है कि कंपनी इस बार एक दो रुपये या आठ रुपये हर बार की तरह या फाइनल डिविडेंड जैसे देता है बीस पच्चीस रुपये ऐसा नहीं दिया, सीधा सीधा आप देख सकते हो पचहत्तर रुपये का डिविडेंड दिया, मतलब सारे के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिया। लास्ट मुझे याद नहीं आ रहा है कि लास्ट दो तीन साल में कभी टीसीएस पचहत्तर रुपये या मतलब मोर देन फिफ्टी रुपीज़ का डिविडेंड दिया या नहीं। आई थिंक इस बार काफ़ी ज़्यादा डिविडेंड कंपनी यहाँ पे डिक्लेयर किया। तो दोस्तों ये हो गया टीसीएस का अल्टीमेटली रिजल्ट। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करेंगे। अभी हम बात करेंगे सीधा सीधा कल मतलब टीसीएस की शेयर में कैसा मूवमेंट हो सकता है। तो चलिए मैं आपको सीधा चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके चलता हूँ, वहाँ पे जाके हम बात करेंगे। आज आप देख सकते हो कि वैसे वैसे ही मतलब ऐसे वैसे ही यहाँ पे टीसीएस की शेयर में तीन परसेंट के ऊपर जंप देखने को नहीं मिला। ये इनसाइडर सब कुछ मालूम पड़ जाता है, ये हम मार्केट के बाहर जो है वो तो एक्सचेंज को जब इन्फॉर्म करता है फाइल के फाइल भेज के तब मालूम पड़ता है। बट अगर हम बात करें पहले से ही बहुत सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को ये मालूम पड़ जाता है कि कंपनी इस बार धमाकेदार डिविडेंड डिक्लेयर करेगा, जिस वजह से हमने आज देखा एक तो आईटी सेक्टर में भी काफ़ी बढ़िया तेजी था, साथ साथ टीसीएस की शेयर ने सबको चौंका के रख दिया, जहां पे एकदम स्लो मूविंग शेयर जिस दिन टीसीएस एक परसेंट डेढ़ परसेंट भी ऊपर उछल जाता है उस दिन तो दोस्तों भैया बहुत ही ज़्यादा आप बोल सकते हो खुश हो जाए शेयर, और आज की डेट पे सीधा तीन परसेंट के ऊपर जंप लगा के क्लोजिंग दिया। बात करेंगे टीसीएस के लिए कल जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हो सकते हैं वो चौंतीस सौ का लेवल, चौंतीस सौ रुपये का लेवल क्यों? क्योंकि इसके पहले कई बार हमने देखा टीसीएस की शेयर में धमाकेदार तेजी हुआ था। अनफॉर्चुनेटली ये जो चौंतीस रुपए का लेवल यहाँ पे आप देख सकते हो अगस्त के महीने पे यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस का ऊपर जरूर गया था, बट वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। इवन यहाँ पे भी आप देख सकते हो कुछ दिन पहले इवन पैंतीस सौ में पहुंच गया, बट वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया और करीब करीब हमें इसी लेवल के आसपास बार बार रेजिस्टेंस फेस हुआ और शेयर नीचे की तरफ गिरावट दिखाई दिया। कल मोस्ट ऑफ द चांस यह है कि टीसीएस की शेयर में तेजी दिखाई दे और होना भी चाहिए। लास्ट कुछ दिनों से शेयर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल भी कर रहा है साढ़े तीन हज़ार के नीचे, तो ऐसे में मैं बोलूँगा कल देखिए चौंतीस सौ के ऊपर अगर शेयर स्टेबल हो गया तो उस केस में दोस्तों शेयर पूरा पूरा कोशिश करेगा अपना ऑल टाइम हाई जो है, मतलब जो कि लगभग एक साल पहले या उससे भी पहले टच किया था उस लेवल को ब्रेक करने में, क्योंकि ये जो लास्ट छः महीने का जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमने देखने को मिला टीसीएस की शेयर के अंदर, ये कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत ज़्यादा स्ट्रगल यहाँ पे कर सकता है टीसीएस। अगर ये लेवल ब्रेक करके ऊपर चला गया तो नो डाउट यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ी आ सकती है। लोअर सेट की बात करें सेम टू सेम बत्तीस सौ के आसपास, जो कि यहाँ पे सपोर्ट भी है। आज की डेट पे कारोबार भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिला, लगभग फिफ्टी परसेंट के ऊपर हमें शेयर डिलीवरी उठाया जा चुका है, यानी काफ़ी बढ़िया डिलीवरी आज हमें देखने को मिला। ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों, आज कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, कंपनी का मतलब शेयर का परफॉर्मेंस भी आज मार्केट में अच्छा था। अब देखना है कि कल कैसा रिस्पॉन्स होता है। आई थिंक दो तीन परसेंट आराम से यहाँ पे मूव कर सकते हैं ऊपर की साइड में। जो भी होगा अपडेट मैं आपको दे दूंगा। इस वीडियो का फिलहाल इस यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।